Hello everyone, welcome to the channel AGRICULTURAL STUDIES। मेरा नाम है दिवाकर खत्री और आज इस वीडियो के दौरान हम एंटेमोलॉजी सब्जेक्ट की course title management of beneficial insects की नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है Lac Culture। अब Lac Culture, जैसे कि हमने पहले एपीकल्चर पढ़ा था, उसी तरह से एक तरह से लंबा टॉपिक है, तो उसे हम सब टॉपिक्स के अंदर बांट सकते हैं। सब टॉपिक्स में बांट सकते हैं, यानी कि Lac Culture के अंदर हम पढ़ सकते हैं इसका INTRODUCTION, यानी कि पहले तो ये लाख होता क्या है, है ना, और इसकी क्या हिस्ट्री है, और हम देख सकते हैं इसकी क्या इकोनॉमिक Importance है, है ना। तो इससे जुड़ी हुई जनरल बातें लाख से जुड़ी हुई, उसके बारे में INTRODUCTION के रूप में हम इसमें बात कर सकते हैं। उसके बाद हम देख सकते हैं इसकी Biology। Biology का मतलब इसके अंदर हम देख सकते हैं इसकी Life cycle को। Life cycle को यानी कि इसमें किस तरह की स्टेजेस होती हैं, इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है या कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, किसमें, Lac Insect में, है ना, laccifer lacca जिसे कहा जाता है। तो Lac Insect की Life cycle को हम समझेंगे। उसके बाद हम समझ सकते हैं इसकी Morphology। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि Lac Insect के अंदर DIMORPHISM होता है। DIMORPHISM यानी मेल और फीमेल को देख के बताया जा सकता है कि कौन मेल है कौन फीमेल, है ना। तो उसके अंदर कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स इस तरह से होते हैं जिनसे हम इसे पहचान सकते हैं कि कौन मेल है कौन फीमेल। तो इसकी Morphology के बारे में हम बात कर सकते हैं। और साथ में हम इनके अंदर जो स्ट्रेन्स पाए जाते हैं, स्ट्रेन्स या हम कह सकते हैं इनकी जो सब स्पीसीज होती हैं, किन की, Lac Insect की, है ना। तो इनकी सब स्पीसीज के रूप में हम देखते हैं रंगीनी और कुसुमी, इस तरह के दो स्ट्रेन्स होते हैं, तो उनके बारे में भी हम बात कर सकते हैं। और साथ में हम देख सकते हैं इनकी Host Plants। Host Plants यानी किसके ऊपर लगते हैं ये Lac Insect, है ना। और साथ में जो चौथा टॉपिक हो सकता है वो होता है Lac प्रोडक्शन। अब इसका लाख का प्रोडक्शन किस तरह से किया जाता है, क्या मेथड्स होते हैं, क्या उसके अलग-अलग टाइप्स होते हैं, तो वो भी एक तरह से इसका टॉपिक हो सकता है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम इन तीन टॉपिक्स के बारे में बात करने वाले हैं, यानी कि Lac Culture का पहले INTRODUCTION देखेंगे, उसके बाद Lac Insect की Biology जानेंगे, और उसके बाद हम देखेंगे ऐसे Host Plants जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, है ना। तो इस तरह से आज इस वीडियो के दौरान हम Lac Culture के बारे में बात करने वाले हैं। इस वीडियो का जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसके अंदर हम Lac प्रोडक्शन के बारे में भी बात करेंगे, ओके। और जैसा कि मैंने बताया, इस वीडियो से पहले हम एपीकल्चर के ऊपर अच्छे से बात कर चुके हैं। एपीकल्चर के ऊपर मैं पांच वीडियोस ऑलरेडी बना चुका हूँ। साथ में हमने इंसेक्ट्स ऑर्डर, जिसके अंदर हम देखते हैं पैरासिटॉइड्स और साथ में प्रीडेटर्स आते हैं, उसके बारे में भी पिछली वीडियोस में बात कर ली है। अगर इस वीडियो से पहले के वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं।
तो चलिए लाख के कल्चर को पढ़ने से पहले हम देख लेते हैं कि आखिर ये लाख होता क्या है, है ना। तो हम देखते हैं lac is a resinous secretion. Resinous मतलब चिपचिपा, एक तरह से चिपचिपा सिक्रीशन है ये ऑफ laccifer lacca और लाख इंसेक्ट। लाख का जो इंसेक्ट होता है, जो इंसेक्ट इसे बना रहा है, उसे हम लाख इंसेक्ट जो कह रहे हैं। इसका साइंटिफिक नेम आप याद रखिए, जिसे क्या कहते हैं हम, laccifer lacca कहते हैं। तो इस laccifer lacca से ये चिपचिपा सिक्रेशन निकलता है। कब निकलता है तो हम देखते हैं while feeding on phloem sap. ये जो प्लांट का फ्लोएम होता है उसके सैप को सक करते हुए हम देखते हैं अपनी ग्लैंड्स की हेल्प से, अपनी ग्रंथियों वगैरह की सहायता से कुछ सिक्रीशन छोड़ते हैं। इस ये चिपचिपे सिक्रीशन को ही हम क्या कह देते हैं, लाख कह देते हैं, है ना। और हम देखते हैं phloem sap of plants called the lac host. और ये जिस प्लांट के ऊपर लगते हैं ऑफकोर्स उन्हें हम क्या कह देते हैं, लाख होस्ट कह देते हैं। क्लियर है ये बात। अब हम देखते हैं the insect is parasitic on the host plant. अब ये जो इंसेक्ट है जिन प्लांट्स के ऊपर लग रहा है, यानी होस्ट प्लांट के ऊपर, एक तरह से पैरासाइटिक होता है। पैरासाइटिक ही है ना, क्योंकि ये उस होस्ट का न्यूट्रिशन खींच रहा है। अब ये पैरासाइटिक है तो इस इंसेक्ट को हम पेस्ट क्यों नहीं कहते, जबकि इसे हम BENEFICIAL INSECTS में पढ़ रहे हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि आप भी जानते हैं कि लाख की इकोनॉमिक Importance काफ़ी ज़्यादा है। एक तरह से हम देख रहे हैं ये जिन Host Plant से न्यूट्रिशन ले रहा है वो Host Plant भी इतने ज़्यादा इकोनॉमिकली हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। और साथ में जो जिन, इस प्लांट सैप को सक करने के बाद ये सिक्रीशन छोड़ रहा है वो हमारे लिए इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है, है ना। इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है का कहने का मतलब ये है कि लाख के अलग अलग तरह के बैंगल्स बनते हैं, मतलब कंगन वगैरह बनते हैं, इंक हो गई, पॉलिशिंग वगैरह के अंदर टॉयज़ वगैरह बनते हैं। तो कहने का मतलब लाख की अपने आप में बहुत ज़्यादा Importance है, इसका काफ़ी अलग अलग तरह से यूज़ किया जाता है, है ना। हम देखते हैं मार्जिनल फार्मर्स वगैरह जो है ट्राइबल एरियाज़ के अंदर उनका इनकम का अच्छा सोर्स है ये लाख प्रोडक्शन। तो कहने का मतलब ये हो गया कि इस तरह से लाख की बहुत ज़्यादा Importance है। इस वजह से हम लाख इंसेक्ट को पेस्ट नहीं कहते, हम इसे क्या कहते हैं, BENEFICIAL INSECT कहते हैं, है ना। और हम देखते हैं कि ये जो लाख इंग्लिश का वर्ड है ये हिंदी के वर्ड से डिराइव हुआ है, लाख, है ना। और ये जो हिंदी का वर्ड है वो अपने आप में एक संस्कृत के वर्ड से डिराइव हुआ है। संस्कृत का वर्ड कौन सा, तो हम देख रहे हैं लक्ष्य। तो इसीलिए इसे, इस कीट को, इस इंसेक्ट को हम लक्ष्य कीट भी कहते हैं। अब आप ध्यान रखें कि इस लाख के बारे में बहुत पुराने समय से बातें हमें इंसानों को पता है। महाभारत के अंदर भी लक्ष्य कीट के बारे में बताया गया है। उसमें बताया जाता है कि जब कौरवों ने एक, हम देखते हैं लक्ष्य ग्रह बनाए थे पांडवों के लिए, उन्हें जिंदा जलाने के लिए। तो कहने का मतलब महाभारत में भी इसका नाम है। और हम देखते हैं अथर्ववेद वगैरह जो है, मतलब वेद वगैरह के अंदर भी हम देखते हैं कि लाख के बारे में बताया गया है। तो लाख के बारे में इंसानों को बहुत पहले से पता है, ठीक है। और हम देखते हैं कि जो ये लाख वर्ड है हिंदी का, ऐसा इसलिए क्यों कहा गया है, तो आप भी जानते होंगे कि लाख मतलब क्या होता है, सौ हज़ार, है ना, हंड्रेड थाउजेंड। तो शायद यहाँ इसे नाम लाख इसीलिए दिया गया है क्योंकि एक के जी लाख को बनाने के लिए लगभग तीन लाख lac insect की ज़रूरत होती है। तो ये तीन लाख इतने ज़्यादा नंबर के अंदर हमें इंसेक्ट की ज़रूरत है सिर्फ एक के जी लाख को बनाने के लिए। तो कहने का मतलब ये हुआ तभी शायद इसे नाम दिया गया है लाख, है ना। और हम देखें lac is only commercial resin obtained from animal. Lac ही ऐसा रेजिन है जो कि हमें एनिमल से मिल रहा है। एनिमल्स में और किसी एनिमल से हमें इस तरह का कोई रेजिन्स नहीं मिलते हैं, है ना। रेजिन्स से प्लांट्स वगैरह से मिल जाते हैं, लेकिन लाख जो है वो क्या है, एक एनिमल से मिलने वाला रेजिन है, इसको आप याद रखेंगे। और हम देखते हैं India is the largest producer of the lac. Lac का हम देखते हैं पूरे ओवरऑल वर्ल्ड में जितना प्रोडक्शन हो रहा है उसका सेवेंटी परसेंट, उसका सेवेंटी परसेंट तो हम इंडिया में ही कर लेते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि India is the largest producer of lac, है ना। और हम देखते हैं इंडियन lac रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो कहाँ है, तो हम देख रहे हैं रांची, और वहाँ भी देख रहे हैं हम झारखंड में, है ना। रांची कहाँ है तो हम देख रहे हैं झारखंड में, है ना। तो 1925 के अंदर इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, 1925 में इसकी स्थापना हुई थी, है ना। तो हम कह रहे हैं कि जब 1925 के अंदर तो रांची को बिहार में कंसिडर किया जाता था, तो हम देख रहे थे, लेकिन आज की डेट में हम झारखंड में रांची को कंसिडर करते हैं। तो इसलिए आप इसको याद रखेंगे कि ये जो इंडियन lac रिसर्च इंस्टीट्यूट है वो कहाँ है, रांची झारखंड में। ओके, और एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ वो ये कि इसका जो साइंटिफिक नेम है laccifer lacca, इसे पहले tachardia lacca भी कहा गया था, जिसे बाद में एक साइंटिस्ट कैर ने चेंज किया laccifer lacca के रूप में। अच्छा, इस laccifer lacca को kerria lacca भी कहा जाता है। तो आप अगर आप इन चीज़ों को पढ़ते हैं तो कंफ्यूज ना हो, tachardia lacca, kerria lacca, laccifer lacca, ये सारे क्या है, lac insect के ही नाम है, साइंटिफिक नेम है। ओके, आप चाहें तो इसे नोट कर सकते हैं। तो चलिए अब laccifer lacca के बारे में थोड़ी सी और बात करते हैं, यानी कि इसकी अब Biology के बारे में बात करते हैं। कि laccifer lacca जो है इसका ऑर्डर, तो इसका एक तरह से सिस्टमिक क्लासिफिकेशन, तो इसका जो ऑर्डर है वो है हेमिप्टेरा। ओके, हेमिप्टेरा की कुछ जनरल कैरेक्टर्स आप जानते होंगे कि हेमिप्टेरा के अंदर पियर्सिंग एंड सकिंग टाइप के माउथ ऑर्गन्स होते हैं, और साथ में हम देखते हैं इनके अंदर इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, है ना। तो कहने का मतलब इनका ऑर्डर जो है वो हेमिप्टेरा है। और हेमिप्टेरा में भी कौन सा सब ऑर्डर, तो हम देखते हैं इनका जो सब ऑर्डर है वो है होमोप्टेरा। होमोप्टेरा के अंदर जो इनके विंग्स हैं, मेल के अंदर इनके पास जो विंग्स प्रेजेंट हो सकते हैं, तो ये जो विंग्स होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं और साथ में ट्रांसपेरेंट होते हैं, है ना। तो इस वजह से हम इनके होमोप्टेरा के अंदर कंसिडर करते हैं। और इनकी जो सुपर फैमिली है वो क्या है, तो वो हम देखते हैं कोकोइडी की सुपर फैमिली है। और फैमिली की अगर हम बात करें तो वो है लेसीफेरेडी, laccifer lacca की लेसीफेरेडी। तो इस तरह से इसकी आप फैमिली याद रख सकते हैं।
और साथ में अगर इनकी Life cycle के बारे में बात करें तो Life cycle जैसा कि आपने समझा कि ये हेमिप्टेरा के अंदर आ रहे हैं, तो हेमिप्टेरा के अंदर इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, तो यानी कि इनके अंदर जो एग्स हैं और निम्फ हैं और एडल्ट्स हैं। इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस यानी लाइफ में तीन ही स्टेजेस होती हैं, egg, nymph and adults. Okay, और अगर हम देखें इनके अंदर खास बात तो ये रिप्रोडक्शन, तो इनका जो रिप्रोडक्शन है वो किस तरह का होता है, तो ये ओवोविविपेरस तरह का होता है, है ना। विविपेरस आप जानते होंगे जो सीधा ही बच्चे देते हैं, है ना, और ओविपेरस जो एग्स ले करते हैं। अब इन एग्स को इंक्यूबेशन, इनका इंक्यूबेशन उनको सेया, सेना जिसको हम कहते हैं, जैसे मुर्गी है ना, तो उनको सेती है और उसके बाद हम कुछ टाइम बाद उनमें से क्या निकलते हैं, उनकी इमेच्योर फॉर्म्स निकल के बाहर आती हैं। तो कहने का मतलब वो ओवीपेरस फॉर्म होती है, लेकिन यहाँ ओवोविविपेरस कहा जा रहा है, मतलब दोनों का मिला जुला रूप। क्यों? क्योंकि the embryo are already fully developed in them when they are laid. मतलब इनमें से जब एग को छोड़ा जाएगा, ले किया जाएगा, तो इनमें एम्ब्रियोज जो हैं वो लगभग फुल्ली डेवलप्ड ही होते हैं। अब डेवलप्ड ही होते हैं तो कुछ ही घंटों के अंदर, आफ्टर सम आवर्स, है ना, यहाँ हम देख सकते हैं आफ्टर फ्यू आवर्स इनमें से जो है इनकी इमेच्योर फॉर्म्स बाहर आ जाती हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ ये फुल्ली डेवलप्ड है, इसीलिए इनको एक तरह से हम क्या कह रहे हैं, ओवोविपेरस कह रहे हैं। ओके, तो अब इनमें से एग्स जो हैं इनमें से कुछ ही घंटों बाद हम देख रहे हैं क्राउलर्स बाहर आ जाएंगे। अभी जो क्राउलर्स क्यों कहा गया है, एक तरह से ये रेंगते हुए प्लांट के एक पार्ट से दूसरी जगह जाएंगे, तो इनको हम एक तरह से क्राउलर्स कह रहे हैं। अभी जो क्राउलर्स है इसके नीचे लिखा है फर्स्ट इंस्टार। फर्स्ट इंस्टार क्यों? क्योंकि ये जो इनकी निम्फ फॉर्म है इनके अंदर Moulting होगी, तीन बार Moulting होगी। अब तीन बार Moulting होगी तो हम देख रहे हैं उसमें से Moulting से पहले जो सबसे पहली स्टेज है उसको फर्स्ट इंस्टार कह रहे हैं, तो उसका क्या नाम दिया गया है, क्राउलर्स नाम दिया गया है। ओके, अभी क्राउलर्स क्या करेंगे, तो ये क्राउलर्स ऐसा करेंगे, crawlers go to the tender parts of the plant such as shoot. Plant के ऐसे पार्ट जो कि सॉफ्ट हैं, टेंडर पार्ट्स, है ना, तो सॉफ्ट पार्ट्स की तरफ ये जाएंगी जैसे कि shoot and settle there and start sucking the plant sap. वहाँ सेटल हो जाएंगे। सेटल हो जाने का मतलब एक तरह से अपनी प्रोबोसिस लगा लेंगे और उनमें से क्या करने लगेंगे, उनका सैप जो है वो सक करने लगेंगे, है ना। और इसके बाद क्या होगा, इनके बाद इनके अंदर लाइफ की आगे जो स्टेजेस हैं उनके बारे में हम स्टडी करने वाले हैं, यानी कि इनके अंदर किस तरह से Moulting होगी, किस तरह से इनके अंदर मेल और फीमेल की कैरेक्टरिस्टिक्स जो आपको याद रखने हैं, और किस तरह से फीमेल्स जो हैं अपने चारों तरफ हमारे काम की चीज़ बना लेगी जिसे हम कहते हैं लाख। तो उसके बारे में अब नेक्स्ट स्लाइड्स के अंदर हम जानने वाले हैं। तो अब तक आप जान चुके हैं कि जो क्राउलर्स हैं वो टेंडर पार्ट्स तक पहुंच चुके हैं, टेंडर पार्ट्स पे सेटल होने लगे हैं वहाँ पे, है ना। तो उसके बाद हम देखते हैं आफ्टर वन डे और सो ऑफ सेटिंग, या हम देखते हैं एक दिन बाद या आने वाले दिनों के अंदर जब तक वो सेटल हो जाते हैं वहाँ पे, उसके बाद क्या होता है, the nymph start secreting resins. अभी जो निम्फ हैं वो क्या करने लगते हैं, अपने चारों तरफ रेजिन्स को सिक्रेट करने लगते हैं। हमारे काम की चीज़ आ गई, है ना, हमारे काम की चीज़ यानी लाख। ये जो हमने जाना था अभी शुरुआत में, ये जो हम देख रहे थे चिपचिपा रेजिन है, यही तो हमारे काम की चीज़ है, है ना। वैसे ध्यान रखिएगा ये एक तरह से सेमी लिक्विड फॉर्म में होता है जो कि बाद में हवा के कांटेक्ट में आ जाता है तो उससे सूख कर या हम कह रहे हैं पर्टिकुलर सॉलिड फॉर्म में बदल जाता है। तो कहने का मतलब इन रेजिन्स को ये सिक्रीट करने लगते हैं। और उसके बाद क्या होता है, फ्रॉम ग्लैंड्स, है ना, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, इनके अंदर ग्लैंड्स यानी ग्रंथियां होती हैं जिनसे कि ये रेजिन्स को सिक्रीट करते हैं, that are distributed all over the body, जो कि पूरी बॉडी के ऊपर डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं इनकी, यानी कि पूरी बॉडी के ऊपर ही कवरिंग हो जाएगी रेजिन की। लेकिन कुछ जगहें हैं जहाँ नहीं भी होती है कवरिंग, जैसे कि हम देख रहे हैं except near the mouth part, जो माउथ पार्ट है वहाँ नहीं होगा क्योंकि उसको तो काम में लेकर तो सकिंग करना है ना सैप को, तो वहाँ पे नहीं होंगी इस तरह की ग्लैंड्स। टू ब्रीदिंग पोर्स, एक तरह से ब्रीदिंग पोर्स या जिन्हें हम कहते हैं स्पाइरेकल्स वगैरह जिनको कह देते हैं, तो वहाँ वो उनके ऊपर भी नहीं होगा, अगर वो भी रेजिन से ढक जाएंगे तो बेचारे सांस कैसे लेंगे, है ना। और साथ में एनस, एनस एक तरह से जो इनकी एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स को बाहर निकालने के लिए एक तरह से जो एग्जिट पॉइंट है इनका। तो कहने का मतलब वहाँ पे भी इस तरह से ये ग्लैंड्स नहीं होते हैं। तो इस तरह से तीन जगह को छोड़कर पूरी बॉडी के ऊपर एक तरह से क्या होती है, रेजिन्स का सिक्रीशन होता है, इन तीन जगह से नहीं होता है। अगर इनसे भी होने लग जाए या ये भी चीज़ें कवर हो जाएंगे तो ये इंसेक्ट ही मर जाएगा, है ना, इनके अंदर जो इमेच्योर फॉर्म्स है वही मरने लगेंगे, तो ऐसा नहीं होता। तो इनकी तीन जगह जो है छोड़कर बाकी जगह पूरी बॉडी के ऊपर सिक्रीशन होता है। और हम देखते हैं the nymph molt thrice inside the cell. अभी जो सेल है उसके अंदर हम देख रहे हैं ये जो निम्फ है वो तीन बार मॉल्टिंग करते हैं, जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था। तो तीन बार मॉल्टिंग होती है, तो सबसे पहली बार जो मॉल्टिंग होती है उसके बाद क्या होता है, तो हम देखते हैं आफ्टर फर्स्ट मॉल्ट, सबसे पहले मॉल्टिंग होने के बाद both male and female loss their legs, eyes और साथ में हम देखते हैं एंटीना एंड बिकम डीजनरेटेड। यहाँ जो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, दोनों के अंदर ही डीजनरेशन होता है। डीजनरेशन मतलब एक तरह से डीजनरेट हो जाते हैं, ये डीजनरेट हो जाते हैं यानी इनकी आइज़ भी हट आ, मतलब हट जाती हैं, ये खो देते हैं अपनी आइज़, लेग्स और साथ में एंटीना, इन तीनों चीज़ों ही इनसे अलग होने लग जाती हैं, मतलब वो डीजनरेटेड फॉर्म में बदल जाते हैं। ऐसा होने के बाद हम देखते हैं ये जो मेल्स हैं वो लॉन्गिट्यूडनली ग्रोथ करते हैं। लॉन्गिट्यूडनली ग्रोथ करने के बाद हम देखते हैं ये स्लीपर लाइक शेप के हो जाते हैं। और वहीं अगर फीमेल की बात करें हम तो फीमेल जो है वो स्फेरिकल शेप की हो जाती है। ठीक है, तो इस चीज़ को आप याद रख सकते हैं, यहाँ जो मैंने ब्लू बॉक्स में लिखा है। अब फर्स्ट मॉल्टिंग हो गई, इसके बाद ये कंडीशन आ गई, इनकी डिजनरेटेड फॉर्म्स हो गई। तो सेकंड बार जब मॉल्टिंग होगी तब क्या होगा, सेकंड बार जब मॉल्टिंग होगी तब हम देखते हैं मेल जो है तो उनके अंदर तो वापस रीजनरेट हो जाएंगे इनके अपेंडेजेस, अपेंडेजेस यानी लेग्स, आइज और एंटीनी वगैरह जो है वापस डेवलप हो जाएंगे इनके अंदर, तो किन में, मेल के अंदर। लेकिन फीमेल में ऐसा नहीं होता, फीमेल जो है वो स्टे डीजनरेटेड, वो डीजनरेटेड फॉर्म में ही रहती हैं, यानी उनके ना तो फिर से लेग्स बनते हैं, ना आइज़ बनती हैं, ना इनके कोई एंटीना डेवलप होते हैं, वो डीजनरेटेड फॉर्म में ही रह जाती है। ऐसा क्यों? क्योंकि फीमेल को तो वहीं रहना है, ज़्यादा से ज़्यादा सिक्रीट करना है रेजिन, तो वो इधर से उधर मूव करेगी नहीं।
मूव करने की ज़रूरत किन्हें है? मेल्स को, क्योंकि मेल्स का तो काम ही क्या होता है, मैटिंग वगैरह करना है, तो उनको एक जगह से दूसरी जगह उड़ के जाना होगा, तो इन्हें बाकी चीज़ें आई, लेग्स, आइज़ और एंटीना की ज़रूरत है। तो कहने का मतलब वो वापस रीजनरेट कर लेंगे, है ना। तो ऐसा होता है कुछ सेकेंड मॉल्टिंग के बाद। इसके बाद जब तीसरी बार मॉल्टिंग होगी तब क्या होगा, तब ऐसा होता है मेल्स जो होते हैं एमर्ज एज विंग्ड और विंगलेस फॉर्म। तो मेल के अंदर दो फॉर्म्स होती हैं, आप ध्यान रखिएगा, या तो वो विंग्स के साथ में भी देखा सक, विंग्स डेवलप हो सकते हैं, या हो सकता है कुछ के अंदर विंग्स ना भी डेवलप हो, है ना। विंगलेस फॉर्म को हम एप्टेरस फॉर्म कह सकते हैं ना। तो विंग्ड फॉर्म और एप्टेरस फॉर्म दोनों ही इनके हम देखते हैं फॉर्म्स यहाँ देखी जा सकती हैं। And are not able to feed, लेकिन ये खा पी नहीं सकते कुछ भी, ये जो मेल्स हैं, क्योंकि इनके माउथ ऑर्गन्स जो हैं वो क्या हो जाते हैं, इस तरह से इनएक्टिव हो जाएंगे कि ये कुछ फूड वगैरह कंज्यूम नहीं कर सकते, यानी कि प्लांट का सैप वगैरह सक नहीं करेंगे। कुल मिला के अब क्या है, बस इनका काम विंग्स वगैरह मिल चुके हैं या नहीं भी मिले हैं तब भी इनको कंडीशन में करना क्या है, अब जितनी भी लाइफ बची है उसके अंदर स्टार्ट मैटिंग, यानी कि मैटिंग करना स्टार्ट कर देना है। क्यों? ताकि अगली जनरेशन आ सकें, है ना। तो कहने का मतलब ये हुआ, इस तरह से इनकी हम देखते हैं फर्स्ट, सेकंड और थर्ड मॉल्टिंग हो जाती है। थर्ड मॉल्टिंग में मेल के बारे में तो मैंने यहाँ लिख रखा है, फीमेल्स के अंदर क्या है, तो फीमेल्स जो है वो बस ग्रोथ करती रहती है, जैसा कि हमने देखा था सेकंड मॉल्टिंग के बाद भी ये डिजनरेटेड फॉर्म में वही है, तो वहाँ बस सेल को सब करते हुए बड़ी होती जाती है साइज़ के अंदर और बढ़ते बढ़ते अपना मैक्सिमम साइज़ को गेन कर लेती है। तो कहने का मतलब थर्ड मॉल्टिंग तक भी उसके अंदर यही देखते हैं हम चीज़, उसकी ग्रोथ होती रहती है और वो बड़े से बड़े साइज़ के अंदर आ जाती है, मैच्योर हो जाती है और अल्टीमेटली क्या करने लगेगी बाद में, एग लेइंग करने लगेगी, है ना। तो इस तरह से अब तक हमने एक तरह से मेल और फीमेल में क्या फ़र्क होते हैं, तो इसकी Morphology के अंदर डिफरेंस वगैरह जो है, है ना, मेल और फीमेल की, उसके बारे में भी बात कर ली और अभी Life cycle के अंदर भी कुछ हद तक बात कर ली। नेक्स्ट स्लाइड में और थोड़ा सा हम जानेंगे कि फीमेल्स के अंदर क्या देखा जाता है। ओके, तो अब तक आप जान चुके हैं कि इन इंसेक्ट्स के अंदर तीन बार मॉल्टिंग हो चुकी है, तीन बार मॉल्टिंग हो चुकी है तो इनकी एडल्ट फॉर्म्स, फॉर्म्स जो हैं वो बन चुकी हैं। इन एडल्ट फॉर्म के अंदर हम देख रहे हैं जो फीमेल है वो लगातार साइज़ में ग्रोथ कर रही है, है ना, क्योंकि वो सेल सैप को सक करते हुए सिक्रीट करती जा, मतलब अपने आप का साइज़ जो है वो बड़ा करती जा रही है, है ना। तो हम देखते हैं the female inside the lac cell filling entirely the cell. Filling entirely the cell का मतलब यही है कि वो सेल के अंदर ही अपने आप में साइज़ में बड़ी होती जा रही है और वो कम्प्लीटली उस सेल, लाख का जो सेल है उसके चारों तरफ उसके अंदर पूरी तरह से वो भर जाएगी एक तरह से अपने साइज़ की वजह से। बट जब उसको एग ले करने होंगे तब वो थोड़ी सी श्रिंक होगी और then कुछ एग्स जो है वो सिक्रीट कर देगी। उसके बाद क्या होगा, about this time two yellow spots appear at the rear end.
तो कहने का मतलब ये हुआ कि जो पीछे का जो एंड है वहाँ पे इस टाइम के अंदर जब उसने एग्स ले कर दिए हैं तब दो हमें येलो स्पॉट्स देखने को मिल सकते हैं उस सेल के ऊपर। तो कहने का मतलब ये जो येलो स्पॉट्स हैं उनका क्या होगा बाद में, which enlarge and becomes orange coloured, जो बाद में स्पॉट्स जो हैं वो बढ़ने लगेंगे और वो अल्टीमेटली ऑरेंज कलर के होने लग जाएंगे, है ना। पहले शुरुआत में येलो कलर के होंगे, बाद में ऑरेंज कलर के होने लगेंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रख सकते हैं। At this time female have oviposited a large number of eggs. ऐसा क्यों हुआ है? ये एक तरह का इंडिकेशन है कि इस वक्त फीमेल ने जो अपने एग्स हैं वो अच्छे से ले कर दिए हैं। मतलब कितने एग्स, लगभग 300 से लगभग हम देखते हैं 1000 तक भी एग्स जो है वो ले किए जा सकते हैं। तो कहने का मतलब इतने सारे एग्स जो उसने ले कर दिए हैं, है ना। और आपको पता ही है इन एग्स में से कुछ ही घंटों बाद क्या निकल जाते हैं, क्राउलर्स भी निकल के आ सकते हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इस टाइम पे एग लेइंग हो चुकी है, ये इंडिकेशन है ऑरेंज कलर का हो जाने का कि ऑरेंज स्पॉट्स हो गए हैं, तो मतलब उनमें एग्स जो हैं अच्छे से रिलीज़ कर दिए गए हैं। अब जो जिस स्पेस में वो अपने आप को श्रिंक करके जिस स्पेस में वो छोड़ रही है उन एग्स को, उस स्पेस को हम ओवी सैक कह देते हैं, ठीक है। ओवी मतलब एक तरह से एग सैक मतलब थैला, तो जहाँ पे आ, उन एग्स को लेकर दिया गया है। अब उसके बाद क्या है, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि then at this stage twigs are cut for the propagation. अब हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अच्छा भाई ऑरेंज हो चुके हैं तो उस कंडीशन में हमें उन डालियों को, उन ट्विग्स को कट कर देना चाहिए और देन ऐसी जगह लगा देना चाहिए, दूसरे होस्ट प्लांट पे उसे बांध देना चाहिए, ताकि अब उसमें से जब क्राउलर्स कुछ देर बाद निकल आएँ तो वो क्राउलर्स वापस अपनी Life cycle को स्टार्ट कर सकें। Life cycle पूरी आपको समझ आ ही गई होगी, जिसके अंदर वो वापस वहाँ पे सेटल होंगे, सक करेंगे कुछ ना कुछ, उनके अंदर Moulting होगी, Moulting होते होते उनमें से कुछ फीमेल्स जो हैं फिर से बड़ी होती जाएंगी और एग्स लेइंग कर देंगी और वापस हमें उसको दूसरी जगह शिफ्ट कर देना चाहिए। तो कहने का मतलब इस तरह से उसके बाद उसका प्रोपागेशन किया जा सकता है, है ना। तो हमारे लाख का प्रोडक्शन ताकि अच्छे से हो सके। तो इस तरह से हमने इनकी Biology के बारे में जाना और अब इस वीडियो के दौरान थोड़ा सा अब हम इनके होस्ट प्लांट के बारे में जानेंगे और इनकी जो दो स्ट्रेन्स होती हैं, स्ट्रेन या सब स्पीसीज जिन्हें हम कह सकते हैं, जिनका शुरुआत में मैंने आपको बताया कुसुमी और रंगीनी, तो उनके बारे में भी थोड़ी सी बात करने वाले हैं। उसके बाद ये वीडियो ख़त्म हो जाएगा। तो Lac Insect की Biology पढ़ लेने के बाद अब हम बात कर लेते हैं किसकी, Host Plants की या लाख होस्ट जिसे हम कह सकते हैं ना। तो होस्ट प्लांट जैसा कि मैंने बताया Lac Insect एक तरह से पैरासाइटिक है इनके ऊपर, तो इनका न्यूट्रिशन लेता है। तो बहुत सारी अलग अलग तरह की स्पीसीज हैं जिनके ऊपर ये लाख जो हैं लग जाते हैं, Lac Insect लग सकते हैं और उनके ऊपर ग्रोथ कर सकते हैं। अब बहुत सारे हैं तो उनको अगर तीन तरह से क्लासीफाई कर दें हम तो उनको हम कह सकते हैं host of major importance. Major importance यानी जिनकी ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा मतलब हम देख रहे हैं जिनकी Importance ज़्यादा है अल्टीमेटली, है ना। मेजर Importance के हैं कुछ, कुछ रीजनल Importance के हैं। रीजनल मतलब किसी पर्टिकुलर रीजन के अंदर ही इस तरह की ऊपर वो लगाया जाता है, मतलब उनके ऊपर लाख कल्टीवेशन होता है। और हम देख रहे हैं होस्ट ऑफ माइनर Importance, जिनके ऊपर कम होता है लाख का प्रोडक्शन, है ना, तो माइनर Importance वाले। तो इस तरह से तीन क्लासी, तीन तरह से क्लासीफाई अगर हम कर दें तो हम देखते हैं जो मेजर Importance वाले हैं उसमें पलास है, बेर है, कुसुम है और कैर है। तो कहने का मतलब ये जो प्लांट्स हैं इनके ऊपर बहुत ज़्यादा हम देख सकते हैं कि आसानी से जो लाख के इंसेक्ट है वो लग सकते हैं, ग्रोथ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हम कहें रीजनल पर्टिकुलर रीजन, जैसा कि मैंने बताया इंडिया के अलावा हम देख रहे हैं चाइना, थाईलैंड वगैरह के अंदर भी लाख प्रोडक्शन होता है, तो कहीं ना कहीं पीजन पी के ऊपर भी लाख प्रोडक्शन किया जाता है। पीजन पी ला आ, हम देख रहे हैं अरहर, है ना, तो अरहर तो हमारे लिए तो खुद ही ऐसे ही इंपॉर्टेंट है, है ना, उसको इस तरह से कुर्बान थोड़ी होने देंगे हम लाख के रूप में। तो मेरे ख्याल से ये रीजनल इसी तरह से कहा गया है कि किसी दूसरी पर्टिकुलर जगह के ऊपर हम देख रहे हैं पीजन पी को भी होस्ट प्लांट के रूप में काम में लिया जाता है। और बबूल जो है वो तो आप जानते ही हैं, है ना, बबूल के ऊपर काफ़ी लाख का प्रोडक्शन होता है। माइनर Importance के अंदर फाइकस स्पीसीज और मुघानिया मैक्रोफाइला, इस तरह के जो ट्रीज़ वगैरह या प्लांट्स हैं उनके ऊपर भी लाख का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो ये तो हो गई होस्ट प्लांट की बात। अच्छा, अगर इन सभी प्लांट्स के आप बॉटनिकल नेम जानना चाहें तो नीचे पीडीएफ जो अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं, है ना। और स्ट्रेन्स की अगर हम बात करें, स्ट्रेन किसके, तो हम देख रहे हैं जो लाख इंसेक्ट है उसके स्ट्रेन, स्ट्रेन मतलब एक तरह से उसकी सब स्पीसीज, उसके दो रूप, है ना। तो उसके दो कौन कौन सी सब स्पीसीज हैं, तो हम देख रहे हैं कुसुमी और रंगीनी, ठीक है। अभी जो कुसुमी है वो ऑफकोर्स किसके ऊपर ग्रोथ की, ग्रोन की जाती है, तो हम देखते हैं कुसुम के ऊपर। ये जो हमने मेजर Importance वाला प्लांट जो हमने देखा उसके ऊपर ये सबसे ज़्यादा कल्टीवेटेड होती है, उसके ऊपर ही कल्टीवेटेड होती है, है ना, तो इसलिए उसे कुसुमी कहा गया है। और अगर जो स्ट्रेन है कुसुमी के अलावा किसी और के ऊपर जो ग्रोथ करवाई जाती है, क्रॉप कल्टीवेट की जाती है, तो उसे हम एक तरह से रंगीनी कह देते हैं। तो रंगीनी जो है वो grown on other than Kusum, Kusum के अलावा किसी और के ऊपर जो ग्रोथ कराई जाती है उसे हम रंगीनी कह देते हैं। तो इस तरह से हम इसकी दो स्ट्रेन्स देखते हैं, कुसुमी और रंगीनी। अब इसकी जो नेक्स्ट स्लाइड होगी उसके अंदर अब इन रंगीनी और कुसुमी की जो क्रॉप्स होती हैं, क्रॉप का मतलब एक तरह से पर्टिकुलर टाइम के अंदर जैसे हम लगाएंगे, इंक्यूबेट करेंगे और किसी पर्टिकुलर टाइम के बाद उनकी हार्वेस्टिंग हो जाएगी। तो कहने का मतलब इनकी जो पर्टिकुलर क्रॉप होगी उनके अंदर अलग कुछ फ़र्क होता है उनके टाइम पीरियड के अंदर। तो उसके बारे में अभी नेक्स्ट स्लाइड के अंदर हम बात करेंगे और ये वीडियो ख़त्म हो जाएगा।
तो चलिए एट लास्ट अब जल्दी से ये जो हमने कुसुमी और रंगीनी स्ट्रेन्स के बारे में जाना, इनकी अलग अलग क्रॉप्स के बारे में बात कर लेते हैं। क्रॉप्स यानी कब इन्हें इंक्यूबेशन के लिए या कि कह सकते हैं कि इनकी क्रॉप स्टार्ट की जाती है और कब इनका हार्वेस्टिंग होती है, कब इनकी हार्वेस्टिंग होती है। तो इस तरह से एक तरह इन चार्ट के रूप में इसे हम समझ सकते हैं। देखिए स्ट्रेन्स की अगर हम बात करें तो कुसुमी और रंगीनी, है ना। तो कुसुमी के अंदर जो दो क्रॉप्स हम देख रहे हैं वो है Jethwi और Aghani, और रंगीनी के अंदर जो देख रहे हैं वो है baisakhi और katki, है ना। तो कातकी है जिसको कह सकते हैं। तो कहने का मतलब ये नाम जो है Jethwi, Aghani, baisakhi, katki, ये हिंदी मंथ जो होते हैं ना, हिंदी के अंदर जो अपने महीनों के नाम अपन कहते हैं, जैसे कि ज्येष्ठ का मंथ हो गया, आषाढ़ का महीना हो गया, है ना, या हम कह सकते हैं वैशाख महीना हो गया, कार्तिक मंथ, कार्तिक का महीना हो गया। तो इस तरह से कि उसके ऊपर बेस्ड ही इनके नाम दिए गए हैं क्रॉप्स के। हो सकता है ये इंक्यूबेशन के ऊपर दिए गए हैं या हो सकता है कि ये हार्वेस्टिंग के ऊपर नाम दिया गया है इनका। तो कहने का मतलब इस तरह से इनके नेमिंग की गई है। और अगर इनका पर्टिकुलर टाइम देखें तो Jethwi जो है, और आप इस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा, क्या कौन सी चीज़, कि जो कुसुमी है उसके अंदर Jethwi और Aghani जो होती है वो उनके पीरियड लगभग बराबर होते हैं। पीरियड का मतलब एक तरह से कि जितनी मंथ की Jethwi क्रॉप होती है उतनी ही मंथ की हम देख रहे हैं Aghani होती है, यानी छः छः मंथ की होती है। लेकिन यहाँ जो हम देख रहे हैं रंगीनी, तो इसके अंदर मंथ जो है वो इक्वल नहीं होते हैं, ठीक है। तो जैसे कि अपन यहाँ देखते हैं तो Jethwi के अंदर अगर हम देखें तो इसको कब लगाया गया है, टाइम ऑफ इंक्यूबेशन, तो हम देखते हैं जनवरी फरवरी में लगाया जाता है। और इसकी कटिंग हार्वेस्टिंग कब हो जाती है, तो हम हार्वेस्टिंग यानी उसे हटा लेना कब होता है, तो हम देखते हैं जून जुलाई में, ठीक है। और वहीं Aghani जो है उसको जून जुलाई में लगाई जाती है, क्योंकि अगली क्रॉप जून जुलाई के बाद अगली क्रॉप जिसे Aghani कह दिया जाता है, तो जून जुलाई में इसे लगाया जाता है और हटा कब लिया जाता है, जनवरी फरवरी में। जनवरी फरवरी में हटाने के बाद वापस Jethwi लगा दी जाए, वापस Aghani लगा दी जाए। तो इस तरह से इनका सिक्स सिक्स मंथ का ही पीरियड बराबर है, तो इसको याद रख सकते हैं। एक कॉलम और लिखा गया है जैसे ब्रूड लैक के रूप में, कि ब्रूड लैक मतलब कौन सा लैक जो ब्रूडिंग के रूप में काम में लिया जा रहा है। मतलब Jethwi की क्रॉप लगानी है तो उससे पहले का ब्रूड लगाने पड़ेंगे ना, तो Jethwi के अंदर उससे पहले की क्रॉप यानी Aghani लगानी पड़ेगी। जब Aghani लगाने वाले हो तब उसमें उससे पहले वाली क्रॉप यानी Jethwi को लगाना पड़ेगा। तो इस तरह से ये ब्रूड लैक है, इसमें तो ज़्यादा ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तो उल्टा ही बस लिखना है हमें। रंगीनी की बात करें, जैसा कि मैंने बताया इसमें इक्वल नहीं होते पीरियड, है ना। तो baisakhi के अंदर जैसे अक्टूबर नवंबर में लगाते हैं और जून जुलाई में इसकी कटिंग होती है, तो यानी ये पीरियड लंबा है। और कातकी के अंदर देखें तो वो जून जुलाई में लगाया जाता है और उसके बाद उसकी हार्वेस्टिंग जल्दी यानी अक्टूबर नवंबर में ही हो जाती है, है ना। तो इस तरह से हम देख रहे हैं, इस तरह से हमने जाना कि अलग अलग स्ट्रेन यानी कुसुम और कुसुमी और रंगीनी को कब लगाया जाता है, कब उन्हें हटाया जाता है, हार्वेस्टिंग की जाती है। तो इस तरह से इन चार्ट को आप याद रख सकते हैं। और हम देखें of these crops Rangini are the main crops, है ना। इनमें रंगीनी और कुसुम में ज़्यादा ज़्यादा प्रोडक्शन किस में से लिया जाता है, तो हम देखते हैं रंगीनी क्रॉप्स को ही ज़्यादा लगाया जाता है।
शायद इसलिए क्योंकि कुसुमी तो सिर्फ कुसुम के ऊपर ही लगेगी, लेकिन जो रंगीनी है वो अदर देन कुसुम के जो प्लांट्स हैं उस पर भी लग सकती है। तो शायद इसीलिए हम देख रहे हैं that contribute 90% of the total production. इसलिए टोटल प्रोडक्शन जो है वो मोस्टली किसकी वजह से हो रहा है, तो हम देख रहे हैं रंगीनी की वजह से हो रहा है। बाकी 10% हम देख रहे हैं कुसुमी की से भी हो रहा है। तो इस तरह से दो हमने स्ट्रेन्स के बारे में जाना, कुसुमी और रंगीनी। आई होप ये Lac Culture का जो फर्स्ट टॉपिक है या फर्स्ट वीडियो है आपको अच्छे से समझ आया होगा। और जैसा कि मैंने बताया इस वीडियो का जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसके अंदर हम Lac प्रोडक्शन के ऊपर फोकस करेंगे कि किस तरह से किया जाता है, कौन से मेथड्स हैं, क्या-क्या उसमें इक्विपमेंट काम में लिए जाते हैं, Lac के क्या-क्या टाइप्स होते हैं। तो कहने का मतलब नेक्स्ट वीडियो के अंदर भी हम Lac Culture के बारे में ही बात करने वाले हैं। ओके, तो ये था हमारा आज का वीडियो और हमेशा की तरह इस वीडियो के अंदर मैंने आपको जो कुछ भी एक्सप्लेन किया है उसकी एक पीडीएफ फॉर्म नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप उसे डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं। साथ ही जैसा कि मैंने बताया कि इस वीडियो से पहले management of beneficial insects का ये जो हमारा कोर्स टाइटल है इसके अंदर हम एपीकल्चर के ऊपर अच्छे से बात कर चुके हैं और साथ में हम बात कर चुके हैं ऐसे इंसेक्ट्स ऑर्डर की जिसके अंदर पैरासिटॉइड्स और साथ में प्रीडेटर्स आते हैं। तो इस वीडियो से पहले के वीडियो आपने नहीं देखे हैं तो उनके लिंक ऊपर आई बटन के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें देख सकते हैं। साथ ही जैसा कि मैंने बताया इस वीडियो का नेक्स्ट पार्ट जो होगा Lac Culture का, उसमें हम Lac प्रोडक्शन के बारे में बात करने वाले हैं। अगर इस वीडियो को आप एक हफ्ते बाद देख रहे हैं इस वीडियो के अपलोड होने के, तो एक हफ्ते बाद एंड स्क्रीन के ऊपर इस वीडियो के एंड होते ही आपको इस वीडियो का नेक्स्ट वीडियो जो है वो उसका लिंक मिल जाएगा, आप उस पर टच करके उसे नेक्स्ट वीडियो को भी देख सकते हैं। साथ ही अगर आप जनरल एग्रीकल्चर की नॉलेज और क्वेश्चन आंसर्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं और इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, बिकॉज अगर आप इसे लाइक करेंगे तो यूट्यूब इस चैनल के और भी जो वीडियोस हैं वो आपको रिकमेंड करेगा, तो आप इस चैनल से और अच्छे से जुड़ सकते हैं। तो इसी तरह की वीडियोस के लिए जुड़े रहिएगा AGRICULTURAL STUDIES से।